मोबाइल डिजिटल तक्नीक में हिंदुस्तान वर्ल्ड लीडर बन चुका है और अब अगला लक्ष है भविश्य की नई तक्नीक यानि आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस का आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस पर हिंदुस्तान में काम शुरू हो चुका है पीम नरेंद्र मोदी ने सुमबार को Responsible Artificial Intelligence for Social Empowerment यानि RAISE 2020 Summit का उधातन किया इस वर्टिवल समिट में पीम ने उमीद जताई कि आने वाले दिनों में हिंदुस्तान आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस का हब बनेगा Artificial Intelligence यानि वो तकनीक जिसके जरीए मशीन में इंसानों की थरे सोचने समझने और निर्णे लेने की शमता विक्षित की जाती है हिंदुस्तान डिजिटल क्रांती में दुनिया के शिखर पर जा पहुँचा है और अगला लक्ष है AI यानि आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस के शेत्र में वर्ल लीडर बनना सोमवार को PMODI ने RACE 2020 के वर्चुल समित का उधगाटन किया तो अगला लक्ष आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस का ही था technology has transformed our workplaces he did improved connectivity time and again technology has helped us solve key challenges I'm sure this merger अर्टिविशल इंटेलिजेंस को हिूमन टच देने के उद्धेश से ही इस समिट को रिस्पॉंसिबल आर्टिविशल इंटेलिजेंस फॉर सोचल इंपावर्मेंट यानी रेस 2020 नाम दिया गया है वर्च्वल समिट को संबोधित करते हुए केंद्रिय आईटी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा डिजिटल इंडिया के जरिये गवर्नेंस आसान हुई है क्यूंकि अब तक भारत में करीब सतर करोड लोग के पास इंटरनेट सो विदा पहुँच चुकी है Our Prime Minister is passionate about transforming the life of ordinary Indians to the power of technology And when he gave us the theme of digital India, six days down the line, we see how it has improved governance बी डिजिटल दिलिवरी अव सर्विसे, डिरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, ई-हॉस्पिटल, डिजिटल मार्केट पर फार्म प्रेडियूस, और डिजिटल लिटरेशी और डिजिटल पेइमेंट. डिजिटल इंडिया की जो नीव रखी, आज उसी नीव से हिंदुस्तान दुनिया में डिजिटल क्रांती के शिखर पर पहुँँच गया है. Six years ago, sir, you launched the Digital India Mission and made it a top national priority. And the results have been spectacular. First, India has delivered 4G broadband coverage to more than 99% of our citizens. We have gone from 155th in the world to number 1 in mobile data consumption. With 5G round the corner, India will maintain its leadership position. इस summit का मकसद स्वास्थ, स्विक्षा, क्रिशी शेत्र में परिवर्तन लाना है. नीती आयोग के CEO मिताब कांत ने summit को संभोधित करते हुए कहा कि IT तकनीक ने क्रिशी शेत्र में क्रांती की शुरूवात कर दी है. यानि साफ है, PM Modi के विजन साफ है, हिंदोस्तान डिजिटल युग में अपनी बात्चाहत हासिल कर चुका है. और अब अगला लक्ष आर्टिफिशिल इंटेलिजेंस का है. लक्ष बड़ा है, लेकिन तकनीक के युग की इस नई क्रांती में भी हिंदोस्तान अपना सिक्का जमा कर रहेगा. ब्योरो रिपोर्ट, नियूस 24.